हेलो एबरीबन स्वागत है आप सभी का एक पर फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल विलेजर्स कॉंसेप्ट में तो दोस्तों आज की सेशन में हम लोग एड़ुटेरिया पॉब्लिकेशन का मॉरल पैक्टिस सेट देखेंगे और ये आज का जो सेट होगा पंदरावा मॉरल पैक्टिस सेट और इस बुक का लास्ट मॉरल पैक्टिस सेट होगा फ्रेट्स ये बॉल्यूम टूबुक है जिसमें की टोटल देखिए पंदरा मॉरल पैक्टिस सेट दिया हुआ है और इसका हम लोग एक से लेके 14 तक जो है अगर आप लोग वो वीडियो नहीं देखे है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस सारे वीडियो का लिंग की यहाँ पर प्रवाइड करा दिया गया यहाँ से आप लोग देख लिजिए तो इस वीडियो करते हैं आज का सेशन और देखते है प्रैक्टिसेट 15 का पहला क्वेश्चन यहाँ पर क्या कह रहा है तो देखे क्वेश्चन में फश्ट दिया हुआ है एमनेश्टी इंटरनेशनल निम्नलेखित में से किस से संबंदित है सही आंसर इसका मानव अधिकार से संबंदित है एमनेश्टी इंटरनेशनल जो है यह मानव अधिकार से संबंदित है और एमनेश्टी इंटरनेशनल की जो अस्थापना हुई थी फ्रैंट्स वह 1961 सीबी में हुई थी ठीक है 1961 सीबी में तो ये भी याद रखेगा option number जो B दिया हुआ है यहाँ पे सही answer हो जाएगा ठीक है अब चलिए अगला प्रश्ण देख लीजिए कहरा है इसमें कि योको हामा रन नीती नीमने लिखी तो यहाँ आपदा प्रबंदन से सम्बंदित है ठीक है किसे सम्बंदित है आपदा प्रबंदन से option number C होगा right answer अगला प्रश्ण में कहरा है कि बीज बचाओ आंदोलन का सम्बंद किस राज से है सही है उत्राखंड से बीज बचाओ आंदोलन जो है यह उत्राखंड के किस आनुदरा शुरू किया गया आंदोलन है तो क्या हो जाएगा इसका right answer option number B होगा अब चलिए next question देख लीजिए कह अस्थापना किस वर्स हुई थी अंतराश्रिय मुद्राकोस यानिकी IMF की अस्थापना किस वर्स में हुई थी तो सही answer इसका हो जाएगा option number D यानिकी 1944 में ठीक है अगला प्रशन देखेंगे पांस नम्मर इस पर कह रहा है कि ग्यानपीट पुरसकार पाने वाली पर्थम भारतिय महिला कौन थी तो ग्यानपीट पुरसकार पाने वाली पर्थम भारतिय महिला थी आसा पुर्णा देवी याद रखेगा आसा पुर्णा देवी जो है इसक प्राइस्ट कोईशन देखते हैं मुद्रा अब अमुल्यन का परिनाम होता है तो सही आंसर इसका निरियात में बृधी होता है और भुगतान संतुलन में सुधार तो क्या हो जाएगा ऑप्सन नमर बी हो जाएगा राइट आंसर उसके बाद अगला परशन है सर्व सिक्षा आवियान के तहत केंदर और राजियों के मध्य वित्तिय व्यवस्थाकों की सनुपात में विभाजित किया गया है। इसका सही आसर होगा उसके बाद जो अगला प्रश्ण दिया वैस में कहा रहा है कि नियूनतम समर्थन मुल्य की घोशना कब की जाती है। संबंधित ग्राहकों की सिकायतों को सुनने और उसके समाधान के लिए सुरू की गई थी। तो अप्सन नमर क्या हो जाएगा? निमलिखित में से भारती समीधान के किस संसोधन द्वारा आनुचेद 19.1 के सी में सहकारी समीतिया सब्द जोड़ा गया? तो यह जो रागया था संसोधन अधिनियम 2021 के तहत याद रखेगा? अप्सन नमर जो D या होगा फ्रेंस यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा? अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नमर 12 और इसमें कहारा है के अंदर ये सतरकता आयोक का कारेकाल क्या है? तो सही है, चार वर्स या 65 वर्स की आयो तक, जो भी पूरा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा इसका? अप्सन नमर D हो जाएगा सही आई अब दिखते हैं अगला प्रष्ट केरेस में कि निमलेकित में से कौन से मूल अधिकार हैं जो केबल भारती नागरिकों को प्राप्त है? राइट आंसर इसका हो जाएगा आदेखिए अनुछेद 15, 16, 19, 29 और 30 ठीक है? अप्सन नमर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पर राइट आंसर नेक्ष्ट क्वेश्चन देख लिजे दिया हुआ इसमें कि केंदर सरकार में उच्चतम नागरिक सेवा अधिकारी कौन होता है? तो इसमें जो मंत्री मंडल की जो सचीव होते हैं उच्चतम नागरिक सेवा अधिकारी होते हैं याद रखेगा? बी हो जाएगा इसका सही आंसर उसके बाद जो नेक्ष्ट क्वेश्चन दिया है इसमें कह रहा है कि किस समिधान संसोधन के अंतरगत राश्ट्री आपात इस्थिती लागू करने के लिए आंतरिक असांती के अस्थान पर ससस्त्र वीद्रोह का आधार रखा गया था तो यह रखा गया था 44 समीधान संसोधन 1978 के तहित ए हो जाएगा राईट आंसर फैर्स चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते है इसमें समीधान के किस अनुछेद में वर्णीत है कि समीधान के अनुछेद में वर्णीत है अब चलिए अगला question देख लिए फ्रेंट 17 नमर में कहा रहा है कि गंगा की सायक नदिया जो नीचे वड़नित है इनमें से कौन सी नदी उत्तर की और प्रवाहित होती है तो वह नदी है सोन नदी ठीक है सोन नदी जो है यहाँ उत्तर की और प्रवाहित होने वाली नदी है option नमर सी इस question का सही answer होगा आप चलिए friends देखते है next question दिया हुआ है national remote sensing agency कहां इस्थित है सही है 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 ठीक है national remote sensing center जो है कहां पे इस्थित है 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 अपसे नमर जो बी दिया हुआ है सही हो जाएगा next question है कि म्यानमार के साथ भारत के कितने राजियों की साजी सीमा है म्यानमार जो देश है उसके साथ भारत के कितने राजियों की साजी सीमा है म्यानमार जो है भारत के साथ लगभग 643 किलोमेटर की जो है लंबी सीमा साजा करता है 643 किलोमेटर याद रखेगा ठीक है तो option नमर जो C दिया हुआ यहाँ पे सही answer हो जाएगा अब देखेंगे next question जो दिया हुआ इसमें क्या कह रहा है कि निमलेकित में कौन सुमेलित नहीं है परबत दर्रा दिया हुआ है दूसरे तरब जो है उससे संबंदी तराज है और कह रहा है कि इसमें से कौन सही सुमेलित नहीं है तो option number C में जो यहाँ पे देखें नाथुला दर्रा दिया हुआ है ठीक है नाथुला दर्रा जो दिया हुआ है और यह मेगाले जो है यह मेगाले नहीं ना थुला दर्णा जो है friends, यहाँ सिक्किम में इस्तित है, ठीक है, कहाँ पे इस्तित है यह, तो यह सिक्किम में इस्तित है, तो इसलिए option नुमर जो C है, इसका सही हो जाएगा, अब चलिए अगला प्रश्चिम देख लीजिए, कह रहा है कि निमलेकित में से कौन सी एक हो जाएगा, ठीक है friends, चलिए, अगला question देख लीजिए, question नुमर 22 में कहा रहा है कि निमलेकित कत्नों में से कौन सही नहीं है, तो इसका जो option नुमर D दिया हुआ है, काले मिटी हिमाले छेतर में पाई जाती है, यह कत्थन जो है, सही नहीं होगा, ठीक है, काले मिटी जो ह से किस राज्य में सरवाधिक वन आचादित छेतर है, तो यह है मर्दे पर्देश में, ठीक है, याद रखेगा, मर्दे पर्देश में, option नुमर क्या हो जाएगा, C हो जाएगा, इसका सही answer, उसके बाद, परमानु में कक्षो को भढ़ने का करम नियंतरित होता है, किसके द पीतल इनमें से किस का मिसरन है, तो सही है, 30% जस्ता और 70% तामबा का मिसरन है, पीतल, option नुमर B जो है, सही हो जाएगा, नेक्स्ट है, कि जल अपगटन में उरजा किस रूप में उत्पन होती है, सही answer है, इसका उस्मा के रूप में उत्पन होती है, option नुमर B हो जाएगा सही अब चलिए अगला प्रश्ण देखेंगे प्रश्ण नमर 27 और इस question में कहा रहा है कि खीरे को काट कर यदी नमक डाला जाता है तो निम्न में से किस के कारण पानी निकलता है सही है परासरन के कारण ठीक है परासरन के कारण जो है खिरे को अगर काट कर उसमें नमक डाला जाता है तो पानी निकलना सुरू हो जाता है तो option number C इस question का right answer होगा अगला प्रश्ण है कि oxygen के बाद सबसे अधिक उपलब्द कौन सा मूल तत्व है तो वह है silicon ठीक है silicon इसका right answer होगा option number 1 next दिया हुआ है कि पारे का साधारन तया ताप मापी यंत्रों में उप्योग किया जाता है क्योंकि इसकी भी सेस्ता है सही है उच उसमी है परसार यानि कि जो option number C दिया हुआ है सही हो जाएगा अब next question देखेंगे तीश नमर question दिया हुआ है देखी कह रहा है कि निमलेखित कत्मों पर विचार कीजिए कठोर जल उप्यूक्त नहीं है इनमें से कौन-कौन से कथन सही है तो option number D एक, दो, तीन, चार यानि सभी कठन जो है क्या है सही है सभी कठन इसका सही हो जाएगा ठीक है अब चलिए अगला प्रश्ण देखेंगे एक कत्ष नमर में कह रहा है कि वनस्पती तेल से वनस्पती घी बनाने में प्रिक्त होने वाली गाइस कौन सी है तो वह गाइस है, हाइड्रोजन गाइस, option number A हो जाएगा अगला प्रश्ण में है कि निमले के तमसे कौन सी एक वायू मंडल में अस्थाई गाइस है तो वायू मंडल में जो अस्थाई गाइस है वह है, नाइड्रोजन, option number C, इसका राइट आंसर होगा अगला प्रश्ण जो दियावा, friends कहा रहा है कि फूलों के अध्यन को कहते है फूलों के अध्यन को क्या कहा जाता है, तो याद रखेगा फूलों के अध्यन को एंथोलोजी कहा जाता है ठीक है, क्या हो जाएगा इसका right answer, option number B हो जाएगा सही अब चलिए अगला प्रश्ण देखेंगे, इसमें है कि अधिकांस कीट स्वसन कैसे करते है तो right answer इसका हो जाएगा, वातक तंतर से, किसे करता है, वातक तंतर से करता है तो option number D दिया हुआ है, सही होगा, अब चलिए अगला प्रश्ण देखेंगे, कह रहा है कि पौधे के कौन से भाग से हल्दी प्राप्त होती है तो याद रखेगा, तना जो है, इसमें इसी से प्राप्त होता है, option number B होगा next है, कि पादब कोसिका, जन्तु कोसिका से किस प्रकार भिन होती है, पादब कोसिका जो होती है, बस जन्तु कोसिका से किस प्रकार भिन होती है, सही है, इसका कोसिका भित्ती की वज़ा से ठीक है पादब कोसीका में कोसीका भित्ती पाए जाती है जबकि जन्तु कोसीका में ये नहीं पाजाती है तो इसलिए यहाँ जो है पादब कोसीका जन्तु कोसीका से भिन्न होती है option number B इसका right answer होगा अगला प्रशन है कि जीवों में anovansy collection संतान में लाए जाते हैं किसके द्वारा तो यह क्रॉमोसों के द्वारा जोंहे लाए जाते है option number B हो जाएगा अगला प्रशन देख लिजिए इसमें कहा रहा है कि कौन से परिबर्चन में एंजाय में ट्रिप्सीन उत्प्रेरक का कारे करता है सही है प्रोटीन को अमीनो अमलों में ठीक है ओप्सन नमर क्या होगा? C होगा? अब चलिए अगला प्रश्न देख लिए फ्रहर से देखें इस पर कहा रहा है कि निमलेखित खनीजों पर विचार कीजिए और उपर युक्त खनीजों में से मानव सरीर में पेशियों की संकूशन के लिए किसकी या किमिकी आवसकता होती है तो वह आप्सन नमर यहाँ पर D दिया हुआ है आप्सन नमर D 1, 2, 3 हो जाएगा कैलसियम, लोह और सोडियम सभी की होती है आई अब देखते हैं, अगला प्रशन 40 नमर कहाँ है कि सुमेलिद करने के लिए तो इसको जो सुमेलिद करेंगे फ्राइस तो उप्सन नमर इसका A हो जाएगा ठीक है, A का 3 हो जाएगा, उसके बाद आखे B का 4, B का 4, C का हो जाएगा टू, प्रोड्यूसर गाज जो है उसके बाद वाटर गाज जो है, क्या हो जाएगा उप्सन नमर एक हो जाएगा तो उप्सन नमर A इस क्वेश्चन का यहां पर करेक्ट आंसर है चलिए अगला प्रशन देख लिए प्रशन 41 में कह रहा है कि निमलेकित में जल का प्रकास अभगटन प्रणाम देगी उप्सन नमर A हो जाएगा सही अगला प्रशन है कि दाव की इकाई क्या है दाव की इकाई पूछा जा रहा है तो दाव की इकाई जो है न्यूटन पर वर्ग मीटर होता है उप्सन नमर A हो जाएगा next question है रमन प्रभाव का परकास की उन किनों से संबंध है जो आर पार जाती है जो आर पार जाती है सही है इसका सभी पारदर्सी माधियम के तो option नमर जो D दिया हुआ है इसका सही होगा अगला प्रश्ण है रात के समय में खुले आकास में तारों के टिम्टी माने को किस से समझाया जा सकता है तो इसका option देख लीजिए चार option दिया हुआ फ्रेट्स और इसका जो सही आसर होगा वो होगा प्रकास के अफवर्तन के वज़े से जो है तारे टिम्टी माते हैं option नमर A हो जाएगा इसका right answer next दिया हुआ इसमें कि अतिचालक का लक्षन है तो अतिचालक का क्या लक्षन होता है सुन पार्गम्यता होता है C हो जाएगा next question है कि प्रकास बैदुत प्रभाव के अविस्कार करता कौन थे प्रकास बैदुत प्रभाव के अविस्कार करता कौन थे तो इसके अविस्कार करता थे हर्टस यानि की option number A हो जाएगा सही next question है कि निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है तो इसके tachymeter जो दिया हुआ यहां पे दाबान तर यह सही सुमेलित नहीं है जो है एक परकार का सरवेक्षन उपकरन है जिससे 36 दूरियों लंबवत उननायनों एब अमदिशाओं के त्वरित मापनेतु डेजायन किया गया है तो option number C जो है देखिए सही हो जाएगा अब चलिए अगला परश्म देख लीजिए पासानिक प्रसंग में पसुपालन के प्रमान जहां मिलते है यह अस्थान है यानि कि वह कौन सा अस्थान है तो सही है इसका आदमगड option number C इस question का सही अंसर होगा अगला परश्म दिया हुआ है कि एतिहासिक स्रोत की रूप में उपलब्द विस्प प्रसीद कंधार के अभी लेक की लीपी क्या है ठीक है तो इसकी जो लीपी है वह है यूनानी और अर्माई की लीपी option number D हो जाएगा सही अंसर अगला परश्म में है हरपा सब भेता कि निमलिकित में से कौन सा या कौन से सिंध चेतर में आवस्थित है तो वह हो जाएगा दो और तीन यानि कि मोहन जोदरो और चन हुदरो जो है या सिंध चेतर में आवस्थित है option number B इसका right answer होगा उसके बाद next question के रहा है कि उसके बाद next question में के रहा है कि संस्कृत का महान कभी और नाटक कार राज सेखर किस प्रतिहार सासक के दर्बार में रहता था तो सही है वो माहिपाल के जो है दर्बार में रहते थे option number C हो जाएगा सही answer next question है कि निम्लेकित में से किस ने मद्यकालीन भारत में तमिलनाडू पर सासन किया था right answer इसका हो जाएगा चोल वंस ठीक है मद्यकालीन भारत में तमिलनाडू पर सासन करने वाला वंस था वह था चोल वंस तो option number D इसका सही हो जाएगा next question देख लिजिए question number 55 जो दिया हुआ इसमें कहा रहा है कि निम्लेकित में से कौन सा युग में सुमेलित नहीं है कौन सा युग में सुमेलित नहीं है दूसरे तरब जो है उसका कारे दिया हुआ है और कहा रहा है कि इसमें से कौन सा सुमेलित नहीं है तो दिवान ए बंदगान जो यहां दिया हुआ है विदेश विभाग यह सही सुमेलित नहीं है दिवान ए बंदगान का संबन जो है विदेश विभाग से नहीं बलकि गुलामों के विभाग से संबन दी था तो option number C इसका right answer हो जाएगा आई अगला प्रस्ट इसमें है मदिकाली किस सासक ने इसलामी कानूनों की एक संहीता तयार करवाई थी तो सही है इसका इसलाम सा option number जो B दिया हुआ है सही answer इसका हो जाएगा आई फैर सब देखते हैं next question कह रहा है इसकी निम्न को सही काल करम से ब्यवस्तित कीजिए दो चार हो जाएगा एक तीन दो चार यहाँ पे हो जाएगा तो सबसे पहले लड करजन का कारेकाल यह वाईसर आय रहे थे अठारा से शनिन्यानवे से लेके 1899 से लेके 1905 इसभी तक उसके बाद 3 नमर पे हो जाएगा लॉर्ड हार्डिंग देखिए इनका जो कारेकाल रहा था वह 1910 से लेके 1916 तक रहा था ठीक है फ्रेंट्स उसके बाद लॉर्ड चेम्स फोर्ड दो नमर पे आ जाएगा ठीक है लॉर्ड चेम्स फोर्ड यहां जो है देखिए दूसरा नमर जो दिया हुआ है लॉर्ड चेम्स फोर्ड इसका जो कारेकाल था हुआ 1916 से लेके 1921 इस भी तक और साबसे लास्ट में लॉर्ड इर्भिन हो जाएगा इसका कारेकाल जो है 1926 से लेके 31 तक था तो आप्सेन नमर ए इस कुष्चन का यहां पे एक तीन दो चार होना चाहिए इसका सही आसर अब इसके लिए अगला कुष्चन देखेंगे अंठावर नमर कहरा है कि इबादत खाना के संबन में निमनलिखित कथनों पर विचार कीजिए और उपर युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सत्य है तो सत्य कथन इसका आप्सेन नमर भी एक और तीन हो जाएगा इसकी अस्था गया था तो यह होगा था उनिश्व इस इस भी में ऑप्सेन नमर भी जो है सही होगा उसके बाद निमनलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है तो पूना सावजनिक सभा के सवचंदर सेन जो दिया हुआ है यह सही सुमेलित नहीं है पूना सावजनिक सभा यहां जो के सवच नमबर D हो जाएगा इसका सही answer next question कहरा है कि सरवाधिक जय भीविदता कहाँ पाए जाती है सरवाधिक जय भीविदता कहाँ पाए जाती है तो यह ओष्न कटीवंधिये वर्षावन में पाए जाती है option number A इसका right answer होगा next question स्वाधिक जीवों की कारवन और उड़जा की आवसकता है किसके द्वारा पूरी होती है तो याद रखेगा यह पूरी होती है प्रकास अंसलेशन के द्वारा option number A हो जाएगा सही next question है सरवाधिक अस्थाई परिस्थितिक तंत्र और निमनांकित में से कौन है तो वह है महासागर याद रखेगा option number जो C दिया हो है सही होगा अब चलिए next question देख लिजिए 64 number question होगा कह रहा है कि मानब गती वीडियों से परिवर्तित परियावरन क्या कहलाता है मानब गती वीडियों से परिवर्तित परियावरन क्या कहलाता है तो याद रखेगा यह एंथ्रोफ वो जेनिक पडियावरन कहलाता है option number B हो जाएगा और देखते हैं अगला प्रशन कहरा है इसमें कि निमलेकी तेमें से कौन सा देश अफरीका महादूत में अवस्थित नहीं है इनमें से वो कौन सा देश है जो कि option number जो A दिया हुआ है सही हो जाएगा अगला प्रशन मार्च 2024 पे किस राजी में विद्वा पुनर वीवा प्रोथसान योजना सुरू की है तो यह सुरू हुआ है जारखंड में option number B हो जाएगा सही उसके बाद अगला प्रशन है चंद्रियान 3 रोवर पर लगे laser प्रेरीत breakdown spectroscopy उपकरन का उद्दे से क्या है तो इसका उद्दे से है तीवर laser pulse का उपयोग करके चंद्र मिट्टी की सरशना का विसलेशन करना सी इस का राय टांसर होगा अगला question देखेंगे कि राय की made in India from independence to emergency पुस्तक के लेखक कौन है तो इस पुस्तक के लेखक है अमिताव कांत आप्सिन नमबर सी जो है सही हो जाएगा उसके बाद है कि 12 सरकार द्वार अक्टूबर 2023 में इसराइल हमास यूद छेतर से नागरीकों को सुदेश लाने के लिए कौन सा अभियान शुरू किया गया था तो उस अभियान का नाम था ऑपरेशन अजय ऑप्सिन नमबर ए जो है देखे सही हो जाएगा नेक्स्ट कोईश्यर है बंगस वैली मोचसब 2023 की सराज याक्यंदर सासित प्रदेशों में मनाया गया तो याक्यंदर सासित प्रदेश जमू कस्मीर में मनाया गया ऑप्सिन न अगला परेशन है कि वर्स 2023 के चिकित्सा के चेत्र में नोबेल पुरसकार की से परदान किया गया था तो यह मिला था के टालिन कारिकों को ऑप्सिन नमर जो डी दिया हुआ है सही हो जाएगा अगला परेशन देखेंगे 73 नमर में कह रहा है कि हाल ही में इंडस एक्स सिखर सम्मिलन का आउजन कहां किया गया सही है नई दिली ऑप्सिन नमर ए इसका राइट आंसर होगा अगला परशन देख लिजे प्रवासी पक्षियों के लिए कोप 14 की मेजवानी कौन करेगा सही है उजवेकिस्तान ऑप्सिन नमर डी हो जाएगा सही आंसर उसके बाद टीडिया पॉब्लिकेशन के उधार और जो वॉल्यूम टू बुक लाँज किया गया है विहार SAC के लिए जिसमें की टोटल पंदर मॉडल पैक्टिस सेट दिया हुआ है तो आज हम लोग इसका पंदरवा और आखरी मॉडल पैक्टिस सेट कवर कर लिए है और इस सेट में है तो फ्रेंस ऐसे ही प्रैक्टिस सेट के लिए हमारे चैनल से आप लोग जूरे रहिए नेक्स्ट वीडियो में दवारा फिर से मिलते हैं तब तक के लिए जय हिंद